आज हमारी किचन में बन रही हैं और यह बिंडी फ्राई बहत ही मज़े की होती हैं बहत आसान तरीका है इनको बनाने का बस थोड़ा सा क्रश्ट जिनजर इसमें डालें आइल में और उसमें नमक मर्च डालें हल्दी मैं नहीं डालती हूं और टमाटर भी डालने की जरूरत नहीं है थोड़े से प्यास काटके डाल दें और बस इनको फ्राई कर लें बन गी और इसके साथ साथ हमारे यहां पे बन रहा है आज घी देसी घी बन रहा है जी तो क्या आप बता सकते हैं कमेंट करके कि ये देशी घी से क्या बनने वाला है तो ये मुझे बताईएगा ये मेरी next recipe होगी कि मैं अपनी kitchen में सर्दियों में खाने वाली cheese जो घी से बननी है वो मैं क्या बनाने जा रही हूँ और घी देखिए कितना मज़े का ये गाए के दूद से जो बटर बनता है ये उससे बन रहा है और इसमें मैंने 200-200 ग्राम के कोई 11 packets यूज किये हैं उनसे घी बन रहा है और बनेंगे हमारे मखाने भी आज हम मखाने के packet भी लेके आए हैं और हम बनाने वाले हैं गुड़ वाले मखाने तो ये रहे हमारे मखाने फूल मखाने इनको भी भून के गुड़ वाले मखाने हम बनाएंगे सर्दियों के लिए ये सबसे अच्छी चीज है जब धूब कम होती है आपकी बॉन्स को विटमिन डी नहीं मिरती है उस वक्त ये सब घर के लोग खाएं मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई